हिमाचल प्रदेश विधानसभा के लिए चुनाव 12 नवंबर को होंगे और नतीजे 8 दिसंबर को निकलेंगे। ये चुनाव इसीलिए भी खास हो गया है क्योंकि कांग्रेस को छोड़कर भाजपा में कई नेता शामिल हुए हैं। कुछ भारतीय जनता पार्टी द्वारा टिकट न दिए जाने पर नाराज होकर या तो कांग्रेस में चले गए हैं या फिर आम आदमी पार्टी में शामिल हो गए हैं या फिर कुछ निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। हिमाचल में विधानसभा की मात्र अड़सठ सीटें हैं जिन पर चुनाव होंगे। चुनाव इसीलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और भाजपा चाहती है कि हिमाचल में फिर से उसी की सरकार चुनकर आए। जयराम ठाकुर ने फिर से सराज से अपना नामांकन पत्र भरा है। इसका मतलब है कि वे निश्चिंत होकर चुनाव लड़ना चाहते हैं ताकि दूसरे विधानसभा क्षेत्रों में जाकर पार्टी के उम्मीदवारों के लिए वोट मांग सके। हिमाचल विधानसभा के 12 नवंबर को होने वाले चुनाव मतदान के लिए 631 उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरे हैं। नामांकन भरने के लिए तय आखिरी दिन तीन सौ छिहत्तर उम्मीदवारों ने नामांकन पत्र दाखिल किया। कुल 631 में से जोगिंदर नगर सीट से सबसे ज्यादा 11 उम्मीदवारों ने पर्चे दाखिल किए हैं, जबकि लाहौल स्पीति जिला से सबसे कम तीन उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरे हैं। जोगिंदर नगर सीट से कमलकांत सुरेंद्र सिंह, बाबालाल मेहरचंद ठाकुर, सुरेंद्र पॉल, प्रकाश कुलभूषण ठाकुर, रविंदर पाल, विशाल भारद्वाज, संजीव और नरेंद्र कुमार ने पर्चा दाखिल किया है। लाहौल स्पीति जिला से डॉक्टर रामलाल मारकंडा, रवि ठाकुर और सुदर्शन ने नामांकन पत्र दाखिल किया है। चुनाव के लिए कांग्रेस, भाजपा और आम आदमी पार्टी ने सभी अड़सठ सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं। इसके अलावा बसपा और अन्य दल भी प्रदेश के चुनावी रण में कूदे हैं। राज्य निर्वाचन विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक आखिरी दिन 25 अक्टूबर को मंडी जिला से इक्यासी, कांगड़ा से बहत्तर, चंबा से चौंतीस, सिरमौर से 35, शिमला से 30, किन्नौर से तीन, लाहौल स्पीति से एक, सोलन से 23, हमीरपुर से 26, कुल्लू से 19, बिलासपुर से 23 और ऊना जिला से उनतीस नामांकन पत्र दाखिल हुए। प्रदेश में नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया शुरू होने के दूसरे दिन 11 उम्मीदवारों ने पर्चे भरे थे। तीसरे दिन 38 और चौथे दिन 206 ने नामांकन पत्र दाखिल किए। शनिवार, रविवार और सोमवार को दीपावली के दिन छुट्टी होने की वजह से नामांकन दाखिल नहीं हुए। बीते कल सूर्य ग्रहण के चलते भी लोगों ने नामांकन पत्र दाखिल करने में काफी रुझान दिखाया।
भाजपा और कांग्रेस के डेढ़ दर्जन बागियों समेत 100 से ज्यादा निर्दलीय उम्मीदवार इस बार चुनावी मैदान में उतरे हैं। लाहौल स्पीति जिला में ना तो आजाद उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतरा है और ना ही किसी महिला प्रत्याशी ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। विधानसभा चुनाव के लिए प्राप्त नामांकन पत्रों की छंटनी का कार्य 27 अक्टूबर 29 अक्टूबर तक उम्मीदवार अपने नाम वापस ले सकेंगे। मतदान 12 नवंबर को होगा। मतों की गिनती 8 दिसंबर को होगी और 10 दिसंबर को चुनावी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। सूबे में विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन के आखिरी दिन बड़ी संख्या में उम्मीदवारों ने नामांकन भरे। टिकट न मिलने से नाराज भाजपा और कांग्रेस के बागियों ने कई सीटों पर नामांकन कर दोनों दलों की नींद उड़ा दी है। इस दौरान कुछ समर्थक भीड़ के साथ पहुंचे तो कुछ ने सादगी के साथ अपना नामांकन दाखिल किया। सियासी विश्लेषकों का कहना है कि यदि बागी मैदान में डटे रहे तो भाजपा और कांग्रेस के जीत के समीकरण बिगड़ सकते हैं।